जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, एक बहुत आसान सी चीज़ आपको बता रहा हूँ कि व्यक्ति कैसे सफल होता है, कैसे देर से सफल होता है और कैसे असफल होता है। जैसे मान लीजिए आप कोई काम कर रहे हैं, किसी जगह पर आपको पहुंचना है, तो यदि आप पैदल जा रहे हैं तो आपको लंबा समय लग सकता है। इसी की जगह यदि आप साइकिल ले लेते हैं तो आप कम समय में वहाँ पहुँच जाएंगे। और यदि मान लीजिए कि आपने मोटरसाइकिल ले ली तो आप वहाँ बहुत जल्दी पहुँच जाएंगे, क्योंकि आपको मोटरसाइकिल मिल गई। अब आपको थकान भी नहीं लगेगी, आपको परिश्रम भी नहीं होगा और आप वहाँ पर बहुत जल्दी से पहुँच जाएंगे। तो ऐसा ही कुछ है ये तंत्र मंत्र का, पूजा विधि का, कि आप जो काम कर रहे हैं, मान लीजिए जाने का आपने ठाना तो आप पैदल जाते, साइकिल से जाते या मोटरसाइकिल से जाते, तो ये जो मोटरसाइकिल है, ये जब मोटर लग जाती है तो वो चीज़ों को बूस्ट कर देती है, तेज़ी से वहाँ पहुँचा देती है। तो ऐसे ही तंत्र मंत्र का है, जब आप कोई काम करते हैं और उसके साथ साथ ये तंत्र मंत्र की यदि मोटर लगा देते हैं तो आपको आपकी जो मनचाही मंजिल थी वो बहुत जल्दी मिल जाती है। यदि आप चार पांच जगह जाने के लिए निकले हैं तो बहुत जल्दी जल्दी आप वहाँ पर पहुँचेंगे और बिना थकावट के, बिना रुकावट के आप वहाँ बहुत आसानी से पहुँच सकते हैं। तो ऐसा ही एक उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जिस उपाय को करने से आप जो चीज़ चाहते हैं वो चीज़ें आपको बहुत जल्दी जल्दी मिलने लग जाएंगी। यदि आप पैसे के लिए कोई प्रयत्न कर रहे हैं तो आप ऐसा समझ लीजिए कि आपको बहुत जल्द उसमें सफलता मिलने लग जाएगी। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इसी तरह की जानकारी इसी चैनल के माध्यम से आपको देते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ कि आज के उपाय में आपको करना क्या है। ये एक सिंपल सा नंबर है जो आपको बोलते रहना है। इस नंबर में इतना पावर है कि इस नंबर को बोलते रहने से अपने आप आपका माइंड इतना एक्टिव होता रहेगा, आपका मन इतना ज़्यादा काम के प्रति उसका लगाव रहेगा कि आप देखेंगे कि बहुत जल्द चीज़ें आपको प्राप्त होने लग जाएंगी। जो जो व्यक्ति से आपको काम निकलवाना है, जिन जिन व्यक्तियों के पास आपको जाना है, उनसे काम निकलवाना है, ऑटोमेटिकली इस नंबर के लगातार बोलते रहने से उनके दिलो दिमाग में इस तरह का परिवर्तन होने लग जाएगा कि वो व्यक्ति स्वयं सामने से चलकर आपके पास आने लग जाएंगे और आपके काम बनने लग जाएंगे। यदि आपको प्रमोशन चाहिए, मान लीजिए नौकरी में, तो आपका जो कोई भी बॉस है या आपका मालिक है, सेठ है, अपने आप उसको ऐसा लगने लग जाएगा और वो आपको प्रमोशन दे देगा या आपकी सैलरी बढ़ा देगा। आप बिजनेस करते हैं और कोई काम आपको करना है, किसी से आपको ठेका लेना है या किसी तरह का आपका काम है और कोई रुकावट आ रही है, लगातार इस नंबर के बोलते रहने से सामने वाला व्यक्ति 10 लोगों को हटा करके आपको काम देगा। यदि आपने किसी से उधार मांगा है या किसी को उधार दिया है, दोनों ही किस्से में सामने वाले व्यक्ति के मन में ऐसे विचार उत्पन्न होने लग जाएंगे कि कितना जल्दी से जल्दी वो आकर के आपके पैसे लौटा दें या आपकी मदद कर दें या आपको उधार दे दें। कहने का तात्पर्य है, किसी भी सूरत में इस नंबर को बोलते रहने से जिन व्यक्तियों से आपके काम निकलने वाले हैं उन व्यक्तियों के दिलो दिमाग में परिवर्तन होने लग जाएगा, आपके प्रति उसकी सोच सकारात्मक होने लग जाएगी, आपके मदद की भावना सामने वाले व्यक्ति में प्रबल होने लग जाएगी और सामने वाला व्यक्ति स्वतः चल कर के आएगा और आपकी मदद करके जाएगा या आपका काम निकाल के जाएगा। चाहे कैसे भी देखें, लेकिन इस नंबर के लगातार प्रयोग से आपका काम बहुत ही आसानी से बनने लग जाएगा। तो नंबर को आप नोट कर लें बहुत अच्छे से, इसको आप कहीं पर भी लिख करके रख सकते हैं, लेकिन जब भी आप फ्री हों या जब भी आपको अपना काम निकलवाना हो, किसी भी व्यक्ति का ध्यान करके लगातार इस नंबर को आप बोलते रहें। इस नंबर को मन ही मन बोलते रहें, ज़ोर से बोलने की आवश्यकता नहीं है, मन ही मन इस नंबर को बोलते रहें। सिर्फ अपने काम का ध्यान करें और इस नंबर को बोलते रहें। आप देखेंगे कि इस नंबर के बोलने से सामने वाले व्यक्ति का आप पर कॉल आ जाएगा, वो मिलने चला आएगा और आपका काम बनने लग जाएगा। तो नंबर है three six nine one eight three. Number फिर से सुन लीजिए, three six nine one eight three. इस नंबर को आपको लगातार बोलते रहना है, लगातार बोलते रहना है। यदि कोई काम नहीं भी है फिर भी यदि इस नंबर को बोलते रहेंगे तो इस नंबर का प्रभाव अपने आप में इतना बड़ा है कि आपके जो भी छोटे-मोटे काम होंगे वो अपने आप बनते चले जाएंगे और लाइफ बहुत इजी हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहें DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।